दोस्तों अवीच फ्लावर चैनल में आपका स्वागत है आज मैं बात करूंगा मिराबिलिस चलापा या फिर फोर पीम क्लॉक यह ऐसा पौदा है इस पौदे के फूल साम को चार बजे के बाद ही खिलते हैं और इस पौदे का किलर के बात किया जाए इस पे तीन कलर आते हैं कहां से या कि मिक्स पौड़े यह एक पार आता है वाइट जो मेरे पास अभी नहीं है और बहुत सारे कलर मिक्स भी हो जाताह सक्राइए अग्जेसे आप देख रहे हैं मेरे यह लो और पींक का मीक्सर मैंने दोनों पौदे की लगा है इस लिए ती कर आंगा है जिदी इस पौधे की care की बात की जाए तो कुछ care की जरुवत नहीं है इसे शरीप आप मिट्टी और गोवर खाद में लगा सकते हैं खादकी भी उतनी जरुवत नहीं है और हमसे इसे अब गुरोग कर सकते हैं गर्मियों में यह बहुत सारे फोल आपको देता है और इस पौधे को बीच से असानी से लगाया जा सकता है यह देख सकते हैं आप इस पौधे का यहां पे एक बीच है इसे आप यहां से क्लेक्ट कर सकते हैं और इस बीच को क्लेक्ट करके आप इसे ग्रो कर सकते हैं यह बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला पाउदा है जिदि आपको कलर दो कलर वाले पौधे चाहिए तो आपको उसी पौधे के बीच को लगाना होगा जिस पौधे पे दो कलर के फूल आई हुए यह आपको नरसरी में नहीं मिलता है, यह पौधा आपको कहीं भी ऐसी जाणियों में उगार आता है, यह पौधा आपको वहां से कहीं से देख कर लाना होगा, मैंने भी इसे बाहर से कलिक्ट किया है, और यह आज बहुत ही सुन्दर फूल दे रहा है, बहुत या कर सक फूल बहुत अच्छा है इसको अब देखिए कि कलर देखिए कितना सुंदर कलर है कि यह देखिए mix कलर प्यूर येलो कलर देखिए पिंक यह देखिए आप इस पाउदे को आसानी से ग्रोव करें थैंक्स दोस्तों मिलते हैं अगले अपने नए अगली वीडियो पर थैंक्स